हलो ममीजान चुल्रन आज मैं ग्रामर पोर्शन से एक टॉपिक लेकर आई हूँ जिसका नाम है पिक्चर कॉम्प्रिहेंसन तो चलिए हम देखते हैं ये पिक्चर कॉम्प्रिहेंसन है क्या कॉम्प्रिहेंसन मिन्स होता है समझना मिन्स पिक्चर को समझे और समझ कर उसका तो चलिए हम देखते हैं, जैसे यहां पर मैंने कुछ वर्क्षिट ट्रेडी किया है, पिक्चर कॉम्प्रेहेंसन का, आपको जैसा कि याद होगा कि मैंने पहले भी पिक्चर टॉक पर वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन वो सिनियर केजी और जुनियर केजी के बच्चों क आता है, और बड़े बड़े क्लासेज में भी जैसे वन से लेकरके 5-6 तक भी पिक्चर कॉम्प्रेहेंसन आता है, बच्चों को बताया जाता है, तो चलिए हम देखते हैं, ये बच्चों के लिए बेहती ज़रुरी होता है बताने को, तो चलिए अभी देखते हैं, आखिर इसमें है क्या, पिक्चर कॉम्प्रेहेंसन में है जैसी, look at the picture and answer the question, means हमें कोई भी पिक्चर को देखना है, जैसी ये पिक्चर दिया हुआ है, इसी हम देखेंगे इसमें है क्या, observe करेंगे, उसके बाद इससे related हम question answer देखेंगे, and fill in the blanks also, तो first क्या है, हम देखते हैं, tick the correct sentences that describe the picture, हम lines को tick करेंगे, जो picture से related है, जैसे यहाँ पर बताया गया है, the picture shows children in a classroom, क्या ये classroom आपको दिख रहा है, आप बच्चे से question कर सकते हो, and second है, five children are playing in the sand, मतलब, पाँच बच्चे सेंट में खेल रहे हैं, is it right or wrong? and third, the children are making a sand castle in the sand, तो हम क्या करेंगे, picture में क्या दिया है, सेंट पे बच्चे खेल रहे हैं, तो five children are playing in the sand, तो इस पे हम टिक करेंगे, okay, and next है, the children are making a sand castle in the sand, सेंट पे क्या कर रहे हैं, बच्चे, सेंट कैसल बना रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, इसे भी हम टिक करेंगे, okay, तो यह दोनों तो हो गया, यह तो हम इस पे नहीं करेंगे, तो इसमें cross भी कर सकते हैं, no problem, and हम next देख लेते हैं, what is the weather like at the beach, बीच में weather कैसा है, तो observe the picture, आप picture को observe करें, आप देखें, क्या किर weather है कौन सा, जैसे कि इसमें दिखाये गया है, sunny, इसमें hint दिया गया है, dark, cold, sunny, and hot, and rainy, तो इसमें क्या है, तो sunny है, sunny and hot, right, तो हम यहाँ पर लिख देंगे, sunny, sunny and hot, आप यह बच्चों को पता सकते हो, और सिखा सकते हो, इस तरह कि आप बहुत सारे pictures ले सकते हैं, आप कोई भी picture ले ले, जैसे print out करवा ले, या कोई भी books में अगर picture होगा, picture आप cutting करके दे दे बच्चों को, उससे related आप खुद से ही question बना सकते हो, और फिर बच्चे को दे सकते हो, at least बच्चा कर पाएगा, सिखेगा, तो चलिए हम next देखते हैं, circle the sea animals that you can see in the picture, हमें circle करना है sea animals को, जो हम picture में देख रहा हैं, तो हम देखते हैं, क्या हमें देख रहा है, जैसे ही यहाँ पे दिया है, sea horse, giraffe, crab, dog, starfish, turtle and fish, तो first है sea horse, तो हम देखेंगे अखिर sea horse है या नहीं है picture में, okay, who will tell me, picture में sea horse है, yes, sea horse है, this is sea horse, so हम क्या करेंगे, यहाँ पे, sea horse में हम circle देखेंगे, right, sea horse में, and second है giraffe, तो क्या आप picture में देख कर बता सकते हैं, कि यहाँ पर giraffe है, यहाँ पे आपको giraffe दिख रहा है, no, यहाँ पिचर आप नहीं दिख रहा है, तो हम इसमें circle नहीं करेंगे, right, और third है crab, तो अब हम picture में देखेंगे कि crab है, तो देखते हैं, नहीं है, इसमें crab है, yes है, है या नहीं है, who will tell me, yes है crab, यह red color का crab है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे, crab में हम circle कर देंगे, okay, and next dog, तो क्या picture में आपको dog दिख रहा है, observe the picture, इसे ही picture comprehensive बोलते हैं, आपको dog दिख रहा है यहाँ पर, कहीं पर भी दिख रहा है, नहीं, तो dog नहीं दिख रहा है, तो हम यहाँ पे circle नहीं करेंगे, and starfish, starfish दिख रहा है, who will tell me, starfish दिख रहा है यह नहीं दिख रहा है, yes, starfish दिख रहा है, yellow color का, तो हम क्या करेंगे, फटा फट यहाँ पे जाके starfish को circle करेंगे, okay, we will circle on this word, right, and next है, turtle, turtle, turtle है, अब वो हमें देखना पड़ेगा, turtle है यह नहीं है, ओके, आप ध्यान से देखे, turtle है, turtle, yes, turtle, so यहाँ पर turtle भी है इस बीच में, तो हम क्या करेंगे, turtle पे circle कर देंगे, okay, and last step fish, तो क्या आपने पिक्चर में देखा, fish है या नहीं है, yes, fish है, देखे ध्यान से fish है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, fish में भी circle कर देंगे, इस तरह से बना सकते हैं, right, and next step fill in the blanks, so हम ही क्या करना है, there are dash fishes jumping out of the water, क्या fishes jumping कर रही है पानी में, कितनी fishes कर रही है, तो हम चली देखते हैं, तो कितनी fishes कर रही है, one, two and three, और भी आपको देख रहा है इस picture में, नहीं, तो three fishes, so you can write, three, three fishes, या word में भी लिख सकते हैं, three, and next step the crab is dash in color, okay, अब हम picture में देखते हैं, crab कौन से color का है, हमने circle भी किया है, who will tell me, कौन first, yes, red color का crab, red color का crab, right, so हम यहाँ पे लिखेंगे, the crab is red in color, लाल color का है, so यहाँ पे हम red लिखेंगे, okay, and next है, the girl is wearing a, अभी girl क्या पहनी है, हम जड़ा देख लेते हैं, girl क्या पहनी हुई है, girl is wearing a frock, यह frock पहनी हुई है, right, तो हम यहाँ पे फिल करेंगे, the girl is wearing a frock, F-R-O-C-K, frock, frock पहनी हुई है, इसी तरह से मैंने, एक दूसरा picture भी stick किया है, वो भी हम देख लेते हैं, इसी तरह से मैंने, यहाँ पे जैसे दिया है, look at the picture, and answer the question that follow, what does the picture show, picture में क्या देख रहा है, आपको क्या देख सकते हैं, यहाँ पे हिंट भी दिया है, आप picture में क्या देखते हो, bedroom, bathroom, यह living room, यह आपको कैसा दिख रहा है, bathroom तो नहीं दिख रहा है, living room भी नहीं दिख रहा है, पिलो है, bed है, तो हम क्या tick करेंगे, bedroom, राइट, तो हम bedroom को tick करेंगे, यहाँ यहाँ पर fill कर देगे, the picture shows the bedroom, तो यहाँ पे हम bedroom लिख देते हैं, बेड्रूम और हम टिक भी कर देते हैं और नेक्स्ट हम देख लेते हैं विच इंसेक्ट इस अड़ विंडो कौनसा इंसेक्ट है विंडो पर हिंट दिया हुआ है स्पाइडर, लेडी बग, फ्लाई फटा-फटा पिक्चर देखिये और देखिये क्या दिया है लेडी बग है या क्या है, स्पाइडर है, फ्लाई है बच्चों से पूश सकते हो इससे उनका माइंड भी बढ़ेगा और वो फटा-फटा आंसर करेंगे यहाँ पर हम लेडी बग को टिक करेंगे राइट? लेडी बग को टिक किये अब यहाँ पर हम लेडी बग लिख देंगे येस और लास्ट बट नॉट दा लीस्ट नेम दू अब्जेक्ट यू सी इन दा पिक्चर राइट? तो हम इसमें क्या देख रहे है पिक्चर में? ये कोई दो अब्जेक्ट के बारे में इमें बताना है ऐसे तुम बहुत सारी चीजे देख रहे हैं फर्स्ट है हमारा फ्लावर पॉट तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे? फ्लावर पॉट सौरी पैंसल से नहीं क्लियर दिख रहे हैं एक हो गया फ्लावर पॉट सेकेंड आप कोई भी लिख सकते हो यहाँ चियर है, बुक है तो मैं चियर लिख देती हूँ, ओके? चियर तो यह रहा आज का टॉपिक क्या था पिक्चर कॉम्प्रिहेंसल जिसे हम पिक्चर टॉक के भी नाम से जानते हैं पर छोड़े बच्चे को पिक्चर टॉप बोला जाता है लेकिन जब बच्चे बड़ी क्लास में जाते हैं तो उन्हें पिक्चर कॉम्प्रिहेंसल बोलते हैं आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करना और इस चैनल पर अगर नए हुआ तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ओकी थैंक यू थैंक्स फॉर वाचिंग मैं चैनल